दिल्ली सेवा बिल लोकसभा में पेश हो गया है। गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने इसे लोकसभा में पेश किया। इस दौरान लोकसभा में विपक्षियों ने खूब नारेबाजी की, लेकिन नित्यानंद राय ने इस बिल को पास कर दिया है। आगे की रिपोर्ट में हम आपको बताएँगे, जानिए पारित हो जाने से क्या क्या बदलेगा। लोकसभा में बिल पास होने के बाद इस पर बुधवार को चर्चा होगी। ये बिल दिल्ली में सेवाओं पर कंट्रोल तय करता है। इसे लेकर दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के बीच विवाद है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इसे लेकर विपक्षी दलों का समर्थन जुटाया है। राजनीतिक जानकारों का कहना है कि दिल्ली सर्विस बिल संसद में विपक्षी गठबंधन इंडिया की एकता का पहला इम्तिहान होगा। वहीं दिल्ली सर्विस बिल और विपक्ष के लाए अविश्वास प्रस्ताव पर मोदी सरकार को बीजेडी का भी साथ मिल गया है। बीजेडी के कारण दोनों सदनों में मोदी सरकार के अंक गणित में भी बढ़ोतरी हो जाएगी। इससे पहले सोमवार को भी केंद्र सरकार लोकसभा में दिल्ली सर्विस बिल पेश करने वाली थी, लेकिन हंगामे के चलते लोकसभा को स्थगित करना पड़ा। इसलिए अब ये बिल पेश हो गया है। इस बिल का कांग्रेस ने विरोध किया है। पार्टी के सीनियर नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला बदलने वाला बिल है। अब जान लीजिए कि दिल्ली सर्विस बिल पारित होने से क्या-क्या बदलेगा। दिल्ली सर्विस बिल पास हो जाने से दिल्ली के मुख्यमंत्री और राज्य सरकार की शक्तियां काफी हद तक कम हो जाएगी। दिल्ली में जो भी अधिकारी कार्यरत होंगे उन पर दिल्ली सरकार का कंट्रोल खत्म होगा और ये शक्तियां उपराज्यपाल के जरिए केंद्र के पास चली जाएंगी। दिल्ली सेवा बिल में national capital civil services authority बनाने का प्रावधान है। दिल्ली के मुख्यमंत्री इसके अध्यक्ष होंगे। अथॉरिटी में दिल्ली के मुख्य सचिव, एक्स ऑफिशियो सदस्य, principal home secretary, member secretary होंगे। अथॉरिटी की सिफारिश पर एलजी काम करेंगे, लेकिन वो ग्रुप ए के अधिकारियों के बारे में संबंधित दस्तावेज मांग सकते हैं। अगर अथॉरिटी और एलजी की राय अलग-अलग होगी तो एलजी का फैसला ही अंतिम माना जाएगा। बता दें कि दिल्ली सर्विस बिल 19 मई को जारी किए गए अध्यादेश की हूबहू कॉपी नहीं है। इसमें तीन प्रमुख संशोधन किए गए हैं। बिल से सेक्शन तीन ए को हटा दिया गया है। इसमें दिल्ली विधानसभा को सेवाओं संबंधित कानून बनाने का अधिकार नहीं दिया गया था। इस वजह से बिल में आर्टिकल दो सौ उनतालीस ए पर जोर दिया गया है। आपको बता दें, केंद्र सरकार और आम आदमी पार्टी की सरकार इस बिल के चलते आमने सामने है। 19 मई को अध्यादेश लेकर आई थी केंद्र सरकार। गौरतलब है कि केंद्र सरकार 19 मई को एक अध्यादेश लेकर आई थी। इस अध्यादेश के जरिए दिल्ली में अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार फिर से उपराज्यपाल को दे दिया गया है। यानी दिल्ली सरकार अगर किसी अधिकारी का ट्रांसफर करना चाहती है तो उसे उपराज्यपाल की मंजूरी जरूरी होगी। अब सरकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती अध्यादेश से जुड़े बिल को संसद में पास कराना है, क्योंकि तभी ये कानून की शक्ल ले पाएगा।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, channel सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।